Welcome to Study Channel, मेरा नाम है Mohammad Qaiser. तो दोस्तों PCS 2021 का फाइनल कट ऑफ आ गया है, पदवार और श्रेणीवार। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने वेबसाइट पर अपने कल PCS 2021 का फाइनल रिजल्ट का जो कट ऑफ था वो जारी कर दिया है। 22 नवंबर तक ये कट ऑफ वेबसाइट पर अवेलेबल रहेगा। जो प्रमुख प्रमुख पद थे उसके कट ऑफ किया गए थे, आप देख सकते हैं। कल मैंने इस पर एक डिटेल में वीडियो बनाया था। जो इम्पोर्टेंट पद हैं वो मैं आपको यहाँ पर बता दूँ। तो उप जिलाधिकारी, जिसे आप एसडीएम के नाम से जानते हैं, कुल बावन पद थे और अनारक्षित का जो कट ऑफ गया है मिनिमम वो आठ सौ अंठानवे है। मैक्सिमम जो मार्क्स छात्र ने पाया वो नौ सौ छिहत्तर है सोलह सौ में। पंद्रह सौ का मेंस होता है और सौ नंबर का इंटरव्यू होता है। तो सोलह सौ में मैक्सिमम नौ सौ छिहत्तर है और मिनिमम आठ सौ अंठानवे है, तो कट ऑफ आठ सौ अंठानवे हुआ यूआर का। ओबीसी का एट सेवेंटी नाइन और अनुसूचित जाति का आठ सौ इक्यावन। तो ये कट ऑफ गया था उप जिलाधिकारी का, जो टॉप मोस्ट पद माना जाता है। उसके बाद पुलिस उपाधीक्षक डीएसपी, यहाँ पर 25 पद थे और यूआर का कट ऑफ गया था आठ सौ अट्ठासी, ओबीसी का आठ सौ बासठ और बाकी रिजर्व कैटेगरी का आप कट ऑफ देख सकते हैं। टोटल PCS 2021 में उनतीस पद थे। जो टॉप क्लास के पद होते हैं वो पीसीएस के थ्रू भरे जाते हैं। एक बहुत ही प्रतिष्ठित नौकरी होती है और यहाँ पर सेलेक्ट होने के बाद समाज में, गांव में, आपके एरिया में आपका जो रुतबा होता है वो ऑटोमेटिक हज़ार गुना बढ़ जाता है। तो आप इसकी यदि तैयारी करना चाहते हैं तो PCS 2023 का विज्ञापन अगले साल जनवरी से फरवरी तक जारी कर दिया जाएगा। अभी मैं आगे आपको बताऊंगा कि कौन-कौन से पद होते हैं और योग्यताएं क्या हैं, ताकि आपको क्लियर जानकारी हो सके। Exam Pattern पर भी शॉर्ट में डिस्कस करेंगे। अभी जो कल नोटिस जारी हुई थी PCS 2021 का मेरिट का, तो उसके बारे में हम लोग डिस्कस कर लेते हैं क्योंकि बहुत सारे छात्र इसके बारे में जानना चाह रहे थे। फिर है सहायक संभागीय परिवहन अधिकारी, तीन ही पद था, लेकिन कट ऑफ देखिए बहुत ज़्यादा नहीं गया है, आठ सौ संतानवे गया है यूआर का। फिर खंड विकास अधिकारी बीडीओ है, फिर प्रधानाचार्य का पद है। तो इस तरीके से दोस्तों आप देख सकते हैं कट ऑफ जारी हुआ है और आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर जाकर ऑफिशियल नोटिस डाउनलोड करके सभी उनतीसों पद का आप कट ऑफ देख सकते हैं। ये है ऑफिशियल नोटिफिकेशन श्रेणीवार जो कट ऑफ जारी हुआ है PCS 2021 का। उप जिलाधिकारी, पुलिस उपाधीक्षक, फिर सहायक संभागीय अधिकारी, खंड विकास अधिकारी, जिला पंचायती राज अधिकारी, कार्य अधिकारी, इस तरीके से देख सकते हैं। टोटल आपको यहाँ पर उनतीस पद देखने को मिल जाएंगे। इसमें कुछ ऐसे पद होते हैं जिसमें कि इंटरव्यू नहीं होता है, जैसे कि ये वाला पद है प्राविधिक सहायक। ये जो आप मेरिट देख रहे हैं ये पंद्रह सौ में बना है, यानी सिर्फ मेन से।
प्री ऑब्जेक्टिव होता है, मेंस रिटन होता है और इंटरव्यू आपको पता ही है। तो कौन-कौन से पद होते हैं पीसीएस में और क्या उसकी योग्यता होती है, हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। ये पीसीएस 2021 का हमारे पास नोटिफिकेशन है और यदि हम बात करें पदों के बारे में तो बहुत ज़्यादा पद होते हैं। अलग-अलग प्रकार के जो पद हैं, जो टॉप क्लास के पद हैं, वो पीसीएस के थ्रू भरे जाते हैं और आप यहाँ पर देख सकते हैं पदों के बारे में। तो यहाँ पर सबसे पहले बताया गया है डिप्टी कलेक्टर के बारे में, फिर पुलिस उपाधीक्षक, खंड विकास अधिकारी, सहायक संभागीय परिवहन अधिकारी, फिर असिस्टेंट कमिश्नर, इस तरह से बहुत सारे पद हैं। जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान डायट में वरिष्ठ प्रवक्ता के भी पद पीसीएस के जरिए ही भरे जाते हैं। तो पीसीएस में जो पद होते हैं इसको आप दो भागों में बांट सकते हैं। एक जो सामान्य पद कहे जाते हैं जिसमें योग्यता साधारण स्नातक होता है और कुछ विशेष अर्हता वाले भी पद होते हैं। और आप यहाँ पर देखेंगे विशेष अर्हता के लिए अलग से पूरा कॉलम बनाकर नोटिफिकेशन में बताया जाता है। तो ये सब ऐसे पद हैं जहाँ पर साधारण आपका स्नातक नहीं चलेगा। विशेष अर्हता वाले ऐसे पद जहां पर लिखित परीक्षा और इंटरव्यू दोनों होता है। तो यहां पर सबसे पहले बताया गया है उप निबंधक सहायक अभियोजन अधिकारी। यहां पर विधि स्नातक यानी ग्रेजुएशन चाहिए लॉ में, यहां पर सिंपल आपका कोई भी स्नातक नहीं चलेगा। उसके बाद देखिए जिसके बारे में छात्र सबसे ज़्यादा पूछ रहे थे वो यहाँ पर है जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी यानी बीएसए, फिर सह जिला विद्यालय निरीक्षक जिसे आप डीआईओएस के नाम से भी जानते हैं। इसके लिए योग्यता होता है स्नातकोत्तर यानी पोस्ट ग्रेजुएशन। तो एक एग्ज़ाम के माध्यम से आप बहुत सारे पदों के लिए एलिजिबल हो जाते हैं और जो छात्र मेंस लिखते हैं पीसीएस में उनका चांस पूरा होता है, कहीं ना कहीं सिलेक्शन हो जाएगा, क्योंकि कट ऑफ बहुत ज़्यादा नहीं जाता है। यदि आप मेंस के लिए चले जाते हैं तो फिर इंटरव्यू में एक औसत नंबर तो मिल ही जाता है। तो एक बार आप पूरी कोशिश करके पीसीएस का एग्ज़ाम दे सकते हैं यदि आपका सपना है पीसीएस अधिकारी बनना। उसके बाद देखिए मैं आपको कुछ और पद दिखाना चाहता हूं जिसके बारे में छात्र पूछ रहे थे। तो वो एक यहाँ पर पद है वरिष्ठ प्रवक्ता का, सीनियर लेक्चरार का, कहाँ पर? जिला विद्यालय एवं प्रशिक्षण संस्थान डाइट में, जहाँ पर बीटीसी वाले छात्र या डीएलएड वाले छात्र ट्रेनिंग करते हैं। यूपी टेट का मार्कशीट वगैरह यहीं से डाइट से मिलता है। इसकी योग्यता आप देखिए तो स्नातकोत्तर के साथ बीएड, पीजी के साथ बीएड इसमें मांगा जाता है। तो ये चीज़ यहाँ पर है। और मैं आपको एक और पद के बारे में दिखा दूं जो यहाँ पर है प्रधानाचार्य का। राजकीय इंटर कॉलेजों में जो प्रधानाचार्य होते हैं उनका भी जो सिलेक्शन है वो पीसीएस के थ्रू होता है। और इसकी योग्यता ये है कि आपका पीजी होना चाहिए, स्नातकोत्तर, बीएड या इसके समकक्ष कोई भी एक कोर्स और तीन साल का एक्सपीरियंस हाई स्कूल या इंटर में पढ़ाने का या इसके ऊपर के कक्षाओं में पढ़ाने का, तो आप प्रधानाचार्य पद के लिए भी एलिजिबल हो जाएंगे। और ये जो सभी पद हैं, जरूरी नहीं है कि हर साल पीसीएस में आ ही जाएं। 2021 में प्रधानाचार्य का पद था, 2022 वाले में नहीं है, लेकिन ज़्यादातर पद होते हैं और आपका कट ऑफ यदि पार होता है तो आप कहीं ना कहीं सेलेक्ट ज़रूर हो जाते हैं। और इसमें देख सकते हैं केवल लिखित परीक्षा के आधार पर भी चयन होने वाले कुछ पद होते हैं। ये यहाँ पर है, इसमें इंटरव्यू नहीं होता है, 1500 पर ही मेरिट बनती है और नॉर्मली जो पद हैं वहाँ पर 1600 में मेरिट बनाई जाती है। Exam Pattern के बारे में बात करें तो आपको सारी जानकारी इसी नोटिफिकेशन में देखने को मिल जाएगी। और मैं आपको यहाँ पर बता दूं शॉर्ट में, बाकी मैं अलग से एक पूरा डिटेल में वीडियो बनाऊंगा PCS 2023 के Exam Pattern के बारे में। तो यहाँ पर सबसे पहले होती है प्रारंभिक परीक्षा। प्रारंभिक परीक्षा ऑब्जेक्टिव होता है, एक ही दिन दो पेपर होते हैं और यहाँ पर पहला पेपर जीएस का होता है और एक और पेपर है जिसे सीसेट के नाम से जाना जाता है, जिसमें 33% नंबर लाना अनिवार्य होता है। जो मेरिट बनती है वो जीएस वाले पेपर से बनती है। दोनों पेपर दो दो सौ अंकों के होते हैं। तो जो छात्र क्वालिफाई करता है मेंस के लिए, फिर वो मेंस की परीक्षा लिखता है। मेंस टोटल 1500 नंबर का होता है, जो मैं कई बार बता चुका हूँ। यहाँ पर दोस्तों 1100 नंबर का कंपलसरी पेपर है, जिसमें सामान्य हिंदी 150 अंकों का, निबंध 150 अंकों का और चार पेपर जीएस का दो दो सौ अंकों का। तो टोटल यहाँ पर हो गया 1100 अंक और 400 नंबरों का वैकल्पिक विषय है। इस टोटल 29 विषयों में से कोई भी एक विषय आप चुन सकते हैं। जो भी विषय आप चुनेंगे उसके दो पेपर होंगे, पेपर वन पेपर टू। एक पेपर दो दो सौ अंकों का होगा। तो 400 का आपका हो गया वैकल्पिक और 1100 का कंपलसरी। टोटल 1500 का मेंस हुआ और 100 नंबर का इंटरव्यू हुआ। तो ये Exam Pattern है। तेरह गुना के लगभग छात्रों को मेंस के लिए क्वालिफाई कराया जाता है प्री के जीएस पेपर के आधार पर। फाइनल मेरिट में प्री का नंबर नहीं जुड़ता है। बाकी सिलेबस वगैरह सारी चीज़ें आपको नोटिफिकेशन में देखने को मिल जाएंगी। और अगला जो नोटिफिकेशन है PCS 2023 का, वो अगले साल फरवरी तक जारी कर दिया जाएगा। बाकी इसके अलावा आप कुछ और जानना चाहते हो तो आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आपको इसी प्रकार की सभी लेटेस्ट और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thanks for watching.